Hello friends, welcome back. Meenu's kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ आलू मटर पत्ता गोभी की सब्जी। बहुत ही सिंपल सब्जी है, लेकिन खाने में बहुत स्वादिष्ट लगती है। इस सब्जी को बहुत ही सिंपल तरीके से हम किस तरीके से बनाएँगे, आइए देखते हैं। आलू पत्ता गोभी को बनाने के लिए हमने लिया है एक पत्ता गोभी का फूल को हमने बारीक बारीक कट कर लिया है, दो आलू हमने चौकोर टुकड़ों में कट कर लिए हैं और एक बाउल लिया हमने मटर और दो टमाटर को हमने चौकोर चौकोर कट कर लिया। आप चाहे तो इसको बारीक भी कट कर सकते हैं। नमक स्वाद अनुसार डालेंगे, मसाले जो डालेंगे इसमें लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा, गरम मसाला, अमचूर पाउडर। इसको हम सरसों के तेल में बनाएंगे। एक बड़ी कढ़ाई लेंगे, इसमें हम एक चम्मच बड़ा हमने सरसों का तेल डाला है और इसको धुआं उठने तक गर्म करके एक चुटकी नमक डाल लिया जिससे इसकी गंध निकल जाए और गर्म होने पे हम इसमें जीरा डाल देंगे। टमाटर डाल दिए हैं। टमाटर को एक दो मिनट के लिए अच्छे से भूनेंगे। इसको हल्का सा दबा दबा के हम टमाटर को गला लेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं गलाने हैं टमाटर। अब हम इसमें डाल देते हैं पत्ता गोभी। पत्ता गोभी को हम चार से पाँच मिनट के लिए अच्छे से हम भूनेंगे। चलाते हुए तेज़ गैस पे, गैस का फ्लेम तेज़ रखेंगे और इसको अच्छे से भूनेंगे। ऐसे भुनी हुई पत्ता गोभी बनाएंगे तो सब्जी हमारी बहुत Tasty बनती है। पाँच मिनट हो गए हैं, अब हम इसमें आलू भी डाल देते हैं। अब आलू के संग भी इसे एक दो मिनट के लिए अच्छे से हम भुनेंगे। जितनी सब्जी हमारी अच्छे से भुनेगी उतनी ही Tasty सब्जी बनती है। अब मटर भी डाल देते हैं। इसको लगातार जितना हम चला चला के भुनेंगे सब्जी बहुत Tasty बनेगी। गैस का फ्लेम स्लो कर देंगे। हम मसाले डाल लेते हैं। एक चम्मच धनिया पाउडर, चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और मिर्च टेस्ट के अकॉर्डिंग मैंने आधी चम्मच मिर्च डाली है इसमें, लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच नमक, स्वाद के अनुसार डाल लें नमक। इसको अच्छे से मिलाएंगे और गरम मसाला खटाई हम एंड में डालेंगे। अगर हम पहले खटाई डाल देते हैं तो सब्जी हमारी गलती नहीं है। गैस के फ्लेम को एक बार तेज करेंगे, थोड़ी भाप बन जाए प्लेट से ढक देंगे और अब इसको एक दो मिनट बाद हम स्लो कर देंगे। बिल्कुल स्लो गैस पे इसको बनने में सात से आठ मिनट लगेंगे। एक बार चेक कर लेते हैं। अभी आलू कच्चे दिख रहे हैं, इसको एक दो मिनट के लिए और पकाएंगे। इसको चला देंगे अच्छे से नीचे से खुरसते हुए। इसको फिर से ढक देते हैं, बिल्कुल स्लो कर देते हैं गैस को। दोबारा देखिए सब्जी हमारी अच्छे से हो गई है। एक बार आलू को चेक कर लेंगे। इसको आलू को चेक कर लेंगे, दबा के देख लेंगे, आलू अच्छे से हो गया है।
इसमें हम गरम मसाला चौथाई चम्मच और थोड़ा सा अमचूर पाउडर डाल रहे हैं। अमचूर पाउडर आप कम ज़्यादा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, ज़्यादा खट्टा पसंद करते हैं तो ज़्यादा डाल लें। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, गैस को ऑफ कर देंगे। अब एक सर्विंग बाउल में इसको हम निकाल लेंगे। देखिए कितनी अच्छे से सब्जी हमारी ये बनी है, बहुत अच्छा कलर आया है, बहुत ही अच्छी लगती है सब्जी, बहुत अच्छा टेस्ट होता है। इस सब्जी को सिंपल तरीके से बनाकर देखिए, इसको बनने में टोटल 15 से 20 मिनट लगते हैं, बहुत आसानी से बन जाती है। आप भी इस आसान तरीके से सब्जी को बनाकर देखिए और अपने एक्सपीरियंस को Meenu kitchen में शेयर कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Have a nice day.